नमस्कार दोस्तों आपका हमारे यूटूब चैनल येश्वता देवी आई केर पे स्वागत हैं मैं हूँ आपका दोस्त किलिनिकल कंसल्टेंट आप्टोमेट्रिस्ट श्याम बाबू आज हम जिस टॉपिक पर बतनाने जा रहे हैं यह बहुत ही महत्पूर होने वाला है क्योंकि भारत सत्तर प्रतिशत लोगों के अंदेपन का कारण इस विमारी से होता है जिसे हम मोतियविंद बोलते हैं जी हां आपने सही बुना जिसे मोतियविंद या केटेरेक्ट भी बोल मोतियविंद का मुख्य कारण यह होता है जो हमारे आप प्रहग जो हमारे आंग के अंदर प्रकर्टिक लेंस होता है कुछ टायम बात सफेद पढ़ जाता है जो 45 साल के बाद से धीरे-धीरे सफेद पढ़ने लगता है मैं दुदला दिखाई देने लगता है उसकी जगह पर एक आर्टिफिशियल आयोल इंट्राउकुलर लेंज डाला जाता है तब जाके हमारी आग की रोशनी थोड़ी साफ हो अब आपकी यह सोच रहें रहें यह मैं क्यों बता रहा हूं क्योंकि अब आप अपने घर पे बैठे मात्र अपने मोबाइल से जी हां अपने अपने मोतेविंद का इलाज कराल सकेंगे जी हां आज टेकनोलीजी का युक कहा गया है जी हां टेकनोलीजी के युक में आप देख रहे हैं रोज नए से नए अविश्कार हो रहे हैं उसी में से AI लोजी शार्प साइट होस्पिटल लें एक डेबलेप्ट किया है जी हां एक मोबाइल एप डेबलेप्ट किया है जिससे कि आप अपने आख में यह पता लगा लेंगे कि मुतेविंद मुतेविंद है या नहीं और इसकी एकुरेसी आप मान के चलिए 95 परसेंट तक है शार्प साइज और होस्पिटल में 10,000 मरीजों पर इस एप के द्वारा जाच की जा सकी है जो की 95 परसेंट तक सही निकली है और इसे जल्द ही भारत में लॉंच किया जाएगा बहुत ही जादा लोगों को फायदे मिलेंगे जो लोग ऑस्पिटल नहीं आ सकते हैं या ग्रामेड इलाके में हैं या जिने आपने नौलिज के आखों के बारे में नहीं प पड़ेंगे उन्हें पता चल जाएगा कि मोतियविन है की नहीं अगर मोतियविन होगा तो वो हस्पिटल आएंगे नहीं खाने आएंगे इस एप के माध्यम से इस एप को जल्द ही भारत में लॉंच किया जाएगा और इस एप से काफी लोगों को मदद मिलेगी पहचानन में की उन्हें मोतियविन है या नहीं उमीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई अजहीं आपका एक शेयर किसी की आखी रौष्णी बचा सकता है हाज के लिए वस इतना ही मिलते हैं रही वीडियो में नमस्कार झाल झाल